Hello everyone, welcome back to PCS Mind. दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PCS Mind पर स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम E-DRISHTI घटनाचक्र करंट अफेयर की मैगजीन को कवर करेंगे। यह 2023 के लिए Latest Magzine है, तो इसे हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। देखिए, अभी हाल ही में आपके काफ़ी सारे एग्जाम्स आने वाले हैं। 11 फरवरी को आपका RO ARO का एग्ज़ाम है, देन 17 मार्च को आपका UPPCS का प्रीलिम्स भी होने वाला है। इसके अलावा भी काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स हैं जो अभी आने वाले हैं। तो आपके सामने एक चैलेंज है कि करंट अफेयर को कहाँ से और कैसे कवर किया जाए। तो आप E-DRISHTI Current Affairs के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, यह काफ़ी अच्छा करंट अफेयर कवर करता है। तो यहाँ पर आपका पूरे एक साल का करंट अफेयर काफ़ी अच्छे से कवर हो जाएगा। और हम जो इस सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं, इसकी जो खास बात होगी वो ये होगी कि आपको इधर-उधर भटकना नहीं पड़ेगा। और देखिए, जैसे कि आपका सेक्शन वाइज करंट अफेयर होता है, लाइक आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका National Current Affairs, राष्ट्रीय परिदृश्य। देखिए यहाँ पर आप देखिए इसको, ये आपका National Current Affairs है। National Current Affairs के बाद आपका इंटरनेशनल करंट अफेयर यानी कि अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य यहाँ पर आपका कवर होगा। इंटरनेशनल करंट अफेयर के बाद आपका इकोनॉमिक्स का करंट अफेयर यहाँ पर कवर होगा, साइंस टेक का करंट अफेयर यहाँ पर कवर होगा, और जो खेल यानी कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड करंट अफेयर है वो आपका यहाँ पर पूरे एक साल का अच्छे से कवर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमारी इस सीरीज़ की खास बात ये होने वाली है कि आपको बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। जैसे आपका सबसे पहले National Current Affairs दिया गया है, तो आपका यहाँ पर सिर्फ एक वीडियो के अंदर पूरा National Current Affairs ये जितना भी यहाँ पर दिया गया है इसको आज की वीडियो में कवर किया जाएगा। तो अगर आप आज की वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपका यहाँ पर पूरे एक साल का National Current Affairs, राष्ट्रीय करंट अफेयर आपका यहाँ पर काफ़ी अच्छे से कवर हो जाएगा। तो इसीलिए आपको वीडियो को पूरा देखना है और हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना है। जैसे ही National Current Affairs आपका पूरा होगा, इसके बाद एक वीडियो आपकी इंटरनेशनल करंट अफेयर यानी कि अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर पर आएगी और एक वीडियो के अंदर आपका इंटरनेशनल करंट अफेयर पूरा कवर कर दिया जाएगा। देन एक वीडियो आपकी इकोनॉमिक्स के करंट अफेयर पर आएगी और एक वीडियो आपकी साइंस टेक के करंट अफेयर पर आएगी। एक वीडियो में हम स्पोर्ट्स से रिलेटेड करंट अफेयर कवर करेंगे। तो इस प्रकार से सिर्फ एक एक वीडियो के अंदर आपका यहाँ पर सारा करंट अफेयर काफ़ी अच्छे से कवर किया जाएगा। आप आराम से एक जगह बैठकर अपने करंट अफेयर को अच्छे से कवर कर सकते हैं। ये मैगजीन काफ़ी अच्छी है और काफ़ी यहाँ से क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो में हम National Current Affairs को कवर करने वाले हैं और आज की वीडियो में ही आपका National Current Affairs कंप्लीट कर दिया जाएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास।
तो फ्रेंड्स, यहाँ से आपका National Current Affairs स्टार्ट हो जाता है, जिसमें सबसे पहली न्यूज़ है आपके सामने प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के बारे में आपने काफ़ी बार सुना होगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसीलिए आपको यहाँ पर इसके सभी पॉइंट्स को काफ़ी अच्छे से अभी देखना है ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। देखिए, प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना, चलिए इसको थोड़ा स्क्रीन पर बड़ा करते हैं ताकि आपको क्लियरली दिखे। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 77वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में विश्वकर्मा योजना की घोषणा की थी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि विश्वकर्मा योजना की घोषणा कब की गई, तो घोषणा की गई थी 77वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। इस योजना को पारंपरिक शिल्पकारी में कुशलता प्राप्त व्यक्तियों के लाभ हेतु तैयार किया गया है। तो सबसे पहले आपको समझना है इसका उद्देश्य क्या है, किसके लिए, किन व्यक्तियों को टारगेट करके ये स्कीम लॉन्च की गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस योजना को पारंपरिक शिल्पकारों, ट्रेडिशनल क्राफ्टमैनशिप में कुशलता प्राप्त व्यक्तियों के लाभ हेतु तैयार किया गया है। तो यह योजना पारंपरिक शिल्पकारों के लिए है। इस योजना को विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर लॉन्च किया जाएगा और यह योजना विशेष रूप से ओबीसी समुदाय, बुनकरों, स्वर्णकारों, लोहारों, धोबियों एवं नाई इत्यादि को सशक्त बनाएगी। तो यहाँ पर आपने समझा कि प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना क्या है, कब इसे लॉन्च किया जाना है और कब इसकी घोषणा की गई थी। तो इन पॉइंट्स को हमने यहाँ पर देखा। चलिए आगे देखते हैं, कुछ यहाँ पर पॉइंट्स हैं जो आपको लर्न करने हैं। 16 अगस्त 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को मंजूरी प्रदान की। तो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को मंजूरी कब प्रदान की गई है? 16 अगस्त 2023 को। यह केंद्रीय क्षेत्र की एक नई योजना है। इस योजना की अवधि पाँच वर्ष, वित्त वर्ष 2023-24 से 2027-28 निर्धारित की गई है। इस योजना हेतु वित्तीय परिव्यय तेरह हजार करोड़ रुपए निर्धारित है। इस योजना का उद्देश्य अपने हाथों और औजारों से काम करने वाले कारीगरों व शिल्पकारों द्वारा पारंपरिक कौशल के परिवार आधारित पेशे को बढ़ावा देना है। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के तहत कारीगरों एवं शिल्पकारों को पीएम विश्वकर्मा प्रमाण पत्र एवं पहचान पत्र के माध्यम से मान्यता प्रदान की जाएगी। तो यहाँ पर आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं। देखिए, इसके साथ ही पाँच प्रतिशत की रियायती ब्याज दर के साथ एक लाख रुपए तक और दो लाख रुपए तक की ऋण सहायता प्रदान की जाएगी। तो पहली किस्त एक लाख रुपए तक और दो लाख रुपए तक द्वितीय किस्त की ऋण सहायता भी यहाँ पर प्रदान की जाएगी इस योजना के तहत।
इस योजना के तहत कौशल उन्नयन, टूल किट प्रोत्साहन, डिजिटल लेन देन के लिए प्रोत्साहन और विपणन सहायता प्रदान की जाएगी। यह योजना पूरे भारत में ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र के कारीगरों व शिल्पकारों को सहायता प्रदान करेगी। इस योजना के तहत प्रथम चरण में 18 पारंपरिक व्यवसायों को शामिल किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस योजना के प्रथम चरण में 18 पारंपरिक व्यवसायों को शामिल किया जाएगा और ये 18 पारंपरिक व्यवसाय कौन से होने वाले हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए, बढ़ई, नाव निर्माता, अस्त्र निर्माता, लोहार, हथौड़ा एवं टूलकिट निर्माता, ताला बनाने वाला, स्वर्णकार, इसके अलावा कुम्हार, मूर्तिकार, मोची, राजमिस्त्री, टोकरी या चटाई झाड़ू निर्माता, जूट बुनकर, गुड़िया एवं खिलौना निर्माता, नाई, माला बनाने वाला, धोबी, दर्जी, मछली पकड़ने का जाल बनाने वाला। तो आप देख सकते हैं ये छोटे-छोटे व्यवसाय करने वाले लोगों को यहाँ पर शामिल किया जाएगा। तो आपने यहाँ पर काफ़ी अच्छे से प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को समझ लिया होगा। देखिए, दूसरी न्यूज़ है अभी यहाँ पर आपकी अमृत भारत स्टेशन योजना। तो अमृत भारत स्टेशन योजना क्या है, चलिए इसे समझते हैं। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अपने संबोधनों में अक्सर अत्याधुनिक सार्वजनिक परिवहन के प्रावधान पर बल दिया जाता रहा है। चूँकि अधिकांश जनसंख्या द्वारा परिवहन के साधन के रूप में भारतीय रेल को वरीयता दी जाती है, अतः प्रधानमंत्री ने रेलवे स्टेशनों पर विश्व स्तरीय सुविधाएँ प्रदान करने के महत्व पर बल दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत प्रधानमंत्री ने रेलवे स्टेशनों पर विश्व स्तरीय सुविधाएँ प्रदान करने के महत्व पर बल दिया है। प्रधानमंत्री के इसी दृष्टिकोण के आधार पर देश भर में 1309 स्टेशनों को पुनर्विकास के लिए अमृत भारत स्टेशन योजना प्रारंभ की गई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 6 अगस्त 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमृत भारत स्टेशन योजना के भाग के रूप में देश भर के 508 रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास की आधारशिला रखी है। ये 508 रेलवे स्टेशन 27 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में विस्तृत हैं। प्रमुख राज्यों में इन रेलवे स्टेशनों का वितरण इस प्रकार है। तो आप यहाँ पर अलग-अलग राज्य में देख सकते हैं कि कितने रेलवे स्टेशनों को कौन से राज्य के तहत कवर किया जा रहा है। सबसे पहले यहाँ पर आपको उत्तर प्रदेश का ध्यान रखना है। तो उत्तर प्रदेश में यहाँ पर आप देख सकते हैं 55 रेलवे स्टेशनों को कवर किया जाएगा। बिहार में 49 को कवर किया जाएगा। इसके अलावा बाकी के राज्यों को भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन 508 रेलवे स्टेशनों का पुनर्विकास चौबीस हजार चार।
470 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत दीर्घकालिक दृष्टिकोण के साथ निरंतर आधार पर रेलवे स्टेशनों के विकास की परिकल्पना की गई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने अमृत भारत स्टेशन योजना को काफ़ी अच्छे से समझा है। चलिए अभी तीसरी न्यूज़ को हम देखते हैं। दो न्यूज़ को हमने काफ़ी अच्छे से कवर कर लिया है। अभी तीसरी न्यूज़ है आपके सामने, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति समीक्षा 2023। तो यहाँ पर हम राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक को समझेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। देखिए, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी, यूएनडीपी द्वारा अपनी मानव विकास रिपोर्ट सूचकांक ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में बहुआयामी गरीबी सूचकांक यानी कि MPI multi dimensional poverty index को वर्ष 2010 से ही शामिल किया जाता रहा है। यह विश्व में सबसे व्यापक रूप से प्रयोग किया जाने वाला गैर मुद्रीय गरीबी सूचकांक है। इसके तहत तीन आयामों जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा एवं रहन-सहन का स्तर, लिविंग स्टैंडर्ड्स के आधार पर बहुआयामी गरीबी का मापन किया जाता है। यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि मल्टी डायमेंशनल पुवर्टी इंडेक्स के तहत तीन आयामों पर विशेष बात की जाती है, तीन आयामों को यहाँ पर ध्यान में रखा जाता है। ये कौन-कौन से हैं, अक्सर आपसे एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये तीन आयाम हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा एवं रहन-सहन का स्तर, इन्हें आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक परियोजना का उद्देश्य वैश्विक रूप से स्वीकार्य होने के साथ-साथ भारत की स्थिति के अनुरूप एक सूचकांक का निर्माण करना है। इस परियोजना का व्यापक उद्देश्य वैश्विक एमपीआई रैंकिंग में भारत की स्थिति में सुधार करना है। भारत में बहुआयामी गरीबी सूचकांक के कार्यान्वयन के लिए नीति आयोग नोडल मंत्रालय है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है कि भारत में मल्टी डायमेंशनल पोवर्टी इंडेक्स के कार्यान्वयन के लिए नोडल मंत्रालय कौन है, तो यह आपका नीति आयोग है। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक का निर्माण तीन आयामों स्वास्थ्य, शिक्षा एवं रहन-सहन के स्तर में विभक्त 12 संकेतकों के आधार पर किया गया है। इन पॉइंट्स को आपको यहाँ पर याद रखना है। देखिए, 17 जुलाई 2023 को नीति आयोग द्वारा राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति समीक्षा 2023 national multidimensional poverty index a progress review 2023 नामक रिपोर्ट जारी की गई। इस, यह इस रिपोर्ट का द्वितीय संस्करण था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह द्वितीय संस्करण था। उल्लेखनीय है कि इस रिपोर्ट का प्रथम संस्करण वर्ष 2021 में लॉन्च किया गया था। नवीनतम रिपोर्ट राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 5 पर आधारित है। इस रिपोर्ट में राज्य और केंद्र शासित प्रदेश और जिला स्तरों पर बहुआयामी गरीबी की स्थिति का विस्तृत विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है। साथ ही इसमें National family health survey four 2015-16 और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 2019-21 के मध्य बहुआयामी गरीबी में हुए परिवर्तनों को भी दर्ज किया गया है। अभी हम बात करने वाले हैं कहाँ पर गरीबी बढ़ी है, कौन-कौन से राज्यों में घटी है, तो ये कुछ पॉइंट्स होंगे जो आपको ध्यान रखने होंगे। अभी आपको इसके बारे में समझना है। देखिए, नवीनतम रिपोर्ट में 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों और 707 प्रशासनिक जिलों के लिए बहुआयामी गरीबी के अनुमान प्रस्तुत किए गए हैं। तो यहाँ पर बहुआयामी गरीबी के अनुमान प्रस्तुत किए गए हैं। रिपोर्ट के अनुसार N F H S four और N F H S five के मध्य सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने बहुआयामी गरीबी को कम करने में उल्लेखनीय प्रगति दर्ज की है। तो बहुआयामी गरीबी को कम करने में उल्लेखनीय प्रगति दर्ज की गई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए, ये हाईलाइटेड पॉइंट्स को आपको अच्छे से देखना है। वर्ष 2015-16 से वर्ष 2019-21 के मध्य देश में रिकॉर्ड 13.5 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। तो इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है, ऐसा स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा कि गरीबी बढ़ी है या घटी है, क्या कहा गया है, तो आपको ध्यान देना है यहाँ पर किस चीज़ की बात की जा रही है। तो यहाँ पर कहा गया है कि वर्ष 2015-16 से 2019-21 के मध्य देश में रिकॉर्ड 13.5 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। इसका मतलब गरीबी घटी है, इतने लोग गरीबी से मुक्त हुए हैं। समान अवधि के दौरान बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए लोगों की संख्या की दृष्टि से शीर्ष तीन राज्य और टॉप थ्री स्टेट कौन से हैं, तो ये हैं आपके उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश। तो ये तीन टॉप स्टेट हैं जो आपको ध्यान रखना है, यूपी, बिहार और एमपी। वर्ष 2015-16 में भारत में बहुआयामी रूप से गरीब लोगों की संख्या चौबीस पॉइंट पिचासी प्रतिशत थी, जो वर्ष 2019-21 में घटकर चौदह पॉइंट छियानवे प्रतिशत हो गई है। स्पष्ट है कि भारत में बहुआयामी रूप से गरीब लोगों की संख्या में नौ पॉइंट नवासी प्रतिशत की उल्लेखनीय कमी दर्ज की गई है। ग्रामीण क्षेत्रों में बहुआयामी गरीबी बत्तीस पॉइंट उनसठ प्रतिशत से घटकर उन्नीस पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत हो गई है। समान अवधि के दौरान शहरी क्षेत्रों में बहुआयामी गरीबी आठ पॉइंट पैंसठ प्रतिशत से घटकर पाँच पॉइंट सत्ताईस प्रतिशत हो गई है। वर्ष 2015-16 और 2019-21 के मध्य भारत का बहुआयामी गरीबी सूचकांक मूल्य जीरो पॉइंट एक सौ सत्रह से घटकर जीरो पॉइंट जीरो छह छह हो गया है। अतः रिपोर्ट से यह प्रदर्शित होता है कि भारत वर्ष 2030 की निर्धारित समय सीमा से काफ़ी पहले ही एसडीजी लक्ष्य 1.2 बहुआयामी गरीबी में न्यूनतम आधे की कटौती को प्राप्त करने की दिशा में अग्रसर है। देखिए, यहाँ पर आप इसको चार्ट के माध्यम से भी समझ सकते हैं। यह है आपका मल्टी मल्टी पुअर, देखिए मल्टी डायमेंशनल पुवर्टी इंडेक्स 2023 दिया गया है और यहाँ पर सर्वाधिक बहुआयामी गरीबी वाले शीर्ष पाँच राज्य यानी टॉप फाइव स्टेट बताया गया है कि कहाँ पर सर्वाधिक गरीबी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टॉप फाइव स्टेट हैं आपके। नंबर वन पर बिहार है, दूसरे नंबर पर झारखंड है, तीसरे नंबर पर मेघालय है, देन उत्तर प्रदेश चौथे नंबर पर है और पाँचवें नंबर पर मध्य प्रदेश है। आपको इन राज्यों का क्रम इसी प्रकार याद कर लेना है। देखिए, और इसमें कहा गया है कि केरल केरल सबसे कम बहुआयामी गरीबी जनसंख्या वाला राज्य है। तो आप देख सकते हैं सबसे कम गरीबी कहाँ पर है, तो यह आपकी केरल में है। वर्ष 2019-21 में केंद्र शासित प्रदेशों में दादरा एवं नगर हवेली और दमन एवं दीव में बहुआयामी जनसंख्या सर्वाधिक 9.21 प्रतिशत, जबकि पुदुचेरी में सबसे कम 0.85 प्रतिशत है। बहुआयामी गरीब लोगों की संख्या में सबसे तेज कमी उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, ओडिशा एवं राजस्थान में दर्ज की गई है। इसके अलावा इस चार्ट को भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। वर्ष 2015-16 एवं 2019-21 के मध्य बहुआयामी गरीब जनसंख्या में कमी कहाँ पर दर्ज की गई है। तो ऐसे टॉप फाइव स्टेट हैं जहां पर गरीबी जनसंख्या में कमी दर्ज की गई है। ये हैं आपके बिहार, नंबर वन पर बिहार है, देन मध्य प्रदेश, तीसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है, चौथे नंबर पर ओडिशा और पांचवें नंबर पर राजस्थान है। देखिए, यहाँ पर आपको इस चीज़ को याद रखना है, उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक एवं न्यूनतम बहुआयामी गरीबी वाले पाँच जिले कौन से हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपके सर्वाधिक बहुआयामी गरीबी वाले जिले हैं और ये न्यूनतम बहुआयामी गरीबी वाले जिले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए, सर्वाधिक की बात करें तो सर्वाधिक में आपका बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, बदायूं और सीतापुर आते हैं, जबकि न्यूनतम गरीबी वाले जिलों में आपका गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर नगर, गौतम बुद्ध नगर और हापुड़ आते हैं। तो इन्हें आप थोड़ा याद रख सकते हैं। देखिए, वर्ष 2015-16 एवं 2019-21 के मध्य उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में बहुआयामी गरीब जनसंख्या में सर्वाधिक कमी दर्ज की गई है। तो महाराजगंज जिले को आप याद रखेंगे, यहाँ पर सर्वाधिक कमी गरीब जनसंख्या में दर्ज की गई है। तो ये थी आपकी multi dimensional poverty index report और भारत में इसकी नोडल मंत्रालय नीति आयोग है, इसे आप याद रखेंगे। देखिए, अभी नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी वैभव फेलोशिप योजना। तो वैभव फेलोशिप योजना क्या है, चलिए इसे अच्छे से समझते हैं। देखिए, अक्टूबर 2020 में भारत सरकार द्वारा वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, तो वैभव की फुल फॉर्म आप यहाँ पर देख सकते हैं, वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। कब? अक्टूबर 2020 में। यह प्रवासी एवं निवासी भारतीय शोधकर्ताओं एवं शिक्षाविदों का एक आभासी सम्मेलन था, वर्चुअल समिट थी। इसका इसी क्रम में 28 फरवरी 2023 राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर भारतीय प्रवासियों के लिए वैभव फेलोशिप योजना का शुभारंभ किया गया था। यहाँ पर आपको नोट करना है, वैभव फेलोशिप योजना को किसके लिए इसको स्टार्ट किया गया है? भारतीय प्रवासियों के लिए। कब शुरू किया गया है? 28 फरवरी 2023 राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर भारतीय प्रवासियों के लिए वैभव फेलोशिप योजना का शुभारंभ किया गया था। इस योजना की शुरुआत केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा की गई है। यहाँ पर कुछ पॉइंट हैं जिन्हें आपको देखना है। देखिए, भारत सरकार ने वैभव कार्यक्रम को लागू करने हेतु 15 जून 2023 को वैभव फेलोशिप कॉल 2023 की घोषणा की। इस कार्यक्रम के क्रियान्वयन हेतु विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग नोडल एजेंसी है। यह फेलोशिप भारतीय मूल के उत्कृष्ट वैज्ञानिकों और प्रौद्योगिकी विदों को प्रदान की जाएगी, जो अपने संबंधित देशों में अनुसंधान गतिविधियों में संलग्न हैं। तो आप देख सकते हैं यह फेलोशिप किसे दी जाएगी? तो यह फेलोशिप भारतीय मूल के उत्कृष्ट वैज्ञानिकों और प्रौद्योगिकी विदों को प्रदान की जाएगी, जो अपने संबंधित देशों में अनुसंधान गतिविधियों में संलग्न है। वैभव फेलोशिप का उद्देश्य भारत के उच्च शिक्षा एवं वैज्ञानिक संस्थानों के अनुसंधान पारितंत्र रिसर्च इकोसिस्टम में सुधार करना है। इसे आपको नोट कर कर याद करना है। देखिए, चयनित वैभव फेलो को पहचाने गए 18 ज्ञान कार्य क्षेत्रों में काम करने हेतु आमंत्रित किया जाएगा, जिनमें प्रमुख कार्य क्षेत्र आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये कुछ प्रमुख कार्य क्षेत्र होने वाले हैं, लाइक क्वांटम प्रौद्योगिकी, कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग, कंप्यूटेशनल विज्ञान, डाटा विज्ञान, फोटोनिक्स, ऊर्जा, इलेक्ट्रॉनिक संचार प्रौद्योगिकी, एरोस्पेस प्रौद्योगिकी, कृषि विज्ञान। तो ये कुछ प्रमुख कार्य क्षेत्र होने वाले हैं जहां पर इन्हें आमंत्रित किया जाएगा रिसर्च करने के लिए। वैभव फेलो सहयोग हेतु एक भारतीय संस्थान की पहचान करेंगे और एक वर्ष में दो माह एवं अधिकतम तीन वर्षों तक उस संस्थान से संबंधित रह सकते हैं। वैभव फेलो अपने भारतीय समकक्षों के साथ विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के अत्याधुनिक क्षेत्रों में उस संस्थान में अनुसंधान गतिविधियां प्रारंभ करने में मदद करेंगे जिससे वह संबंधित हैं। तो यहाँ पर हमने वैभव फेलोशिप योजना को काफ़ी अच्छे से समझा है। नेक्स्ट है आपका माहिर। माहिर क्या है इसे आपको अच्छे से समझना है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर माहिर की फुल फॉर्म देखनी है कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। इसकी फुल फॉर्म है mission on advanced and high impact research, ये इसकी फुल फॉर्म है। चलिए इसे समझते हैं ये क्या है। देखिए, देश में ऊर्जा क्षेत्र से संबंधित नवीनतम एवं उभरती हुई प्रौद्योगिकियों, लेटेस्ट एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज पर अत्याधुनिक एवं उच्च प्रभाव अनुसंधान, हाई इम्पैक्ट रिसर्च संचालित किए जाने की तत्काल आवश्यकता है। तो ऐसी आवश्यकता महसूस महसूस की जा रही है कि जो भी लेटेस्ट और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी हैं उन पर रिसर्च की जाए। इसी आवश्यकता को पूरा करने की दृष्टिगत हाल ही में माहिर नामक आ, मिशन लॉन्च किया गया है। तो इसे आपको ध्यान रखना है कि माहिर नामक मिशन को क्यों लॉन्च किया गया है। इसके कुछ पॉइंट्स हैं, इन्हें आपको देखना है। देखिए, जून 2023 में mission on advanced and high impact research यानी कि माहिर नामक एक राष्ट्रीय मिशन का शुभारंभ किया गया। कब? जून 2023 में। माहिर का शुभारंभ केंद्रीय विद्युत मंत्रालय तथा नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है। इस मिशन को देखिए, यहाँ पर कुछ पॉइंट है जो आपको ध्यान देना है। इसका शुभारंभ किस किस ने मिलकर किया है? तो माहिर का शुभारंभ केंद्रीय विद्युत मंत्रालय तथा नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है। इस मिशन को वर्ष 2023-24 से लेकर 2027-28 तक पाँच वर्ष की प्रारंभिक अवधि हेतु तैयार किया गया है। इसका प्रमुख उद्देश्य भारत को उन्नत विद्युत प्रौद्योगिकी हेतु एक विनिर्माण केंद्र बनाना है। मिशन की संरचना द्विस्तरीय है जो निम्नलिखित है। इसमें एक अपेक्स कमेटी होने वाली है। शीर्ष समिति का क्या काम होगा? देखिए, शीर्ष समिति इस मिशन के तहत निर्मित होने वाली प्रौद्योगिकियों और उत्पादों पर विचार विमर्श करेगी एवं अनुसंधान प्रस्तावों को मंजूरी प्रदान करेगी। इसकी अध्यक्षता केंद्रीय विद्युत मंत्री और नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री के द्वारा की जाएगी। दूसरा, तकनीकी कार्य क्षेत्र समिति यानी कि टेक्निकल स्कोपिंग कमेटी का भी गठन किया जाएगा और यह कमेटी यानी कि यह समिति अनुसंधान क्षेत्रों की पहचान, संभावित प्रौद्योगिकियों की सिफारिश और अनुमोदित अनुसंधान परियोजनाओं की निगरानी करेगी। इसकी अध्यक्षता केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण के अध्यक्ष के द्वारा की जाएगी। इस मिशन का सचिवालय बंगलुरु में स्थित होगा। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने माहिर नामक मिशन को काफ़ी अच्छे से समझा है, ये क्या है, किस लिए इसे शुरू किया गया है। अभी नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे लास्ट टाइम भी आपसे प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये है आपका राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23। इसके डेटा को आपको काफ़ी अच्छे से देखना है। देखिए, राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक को भारतीय खाद्य संरक्षण और मानक प्राधिकरण यानी कि फांसी, फांसी की फुल फॉर्म क्या होती है? फांसी की फुल फॉर्म होती है food safety and standards authority of India. तो राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक को फांसी के द्वारा प्रति वर्ष जारी किया जाता है।
इस सूचकांक का प्रथम संस्करण वर्ष 2019 में विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 7 जून के अवसर पर जारी किया गया था। इस सूचकांक का उद्देश्य खाद्य सुरक्षा के विभिन्न मानदंडों पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रदर्शन का मापन करना है। तो बेसिकली ये फूड सिक्योरिटी की जांच करता है। चलिए कुछ पॉइंट यहाँ पर देखते हैं। 7 जून 2023 को केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया द्वारा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स 2022-23 जारी किया गया। यह इस सूचकांक का पांचवा संस्करण है। कुल प्राप्तांकों के आधार पर टॉप फाइव स्टेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। टॉप फाइव स्टेट हैं आपके, सबसे पहले नंबर पर केरल है, दूसरे नंबर पर पंजाब, तीसरे नंबर पर तमिलनाडु, चौथे नंबर पर मध्य प्रदेश और पांचवें नंबर पर उत्तर प्रदेश है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए, बड़े राज्यों में बिहार 19वें स्थान पर है। कुल प्राप्तांकों के आधार पर टॉप फाइव छोटे राज्य यहाँ पर आप देख सकते हैं। नंबर वन पर गोवा है और दूसरे नंबर पर मणिपुर है। तीसरे नंबर पर सिक्किम है, चौथे नंबर पर मेघालय है और पांचवें नंबर पर नागालैंड है। छोटे राज्यों की श्रेणी में कुल 14.5 अंकों के साथ मिजोरम अंतिम स्थान पर है। कुल प्राप्तांकों के आधार पर शीर्ष तीन केंद्र शासित प्रदेश यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हैं आपके जम्मू कश्मीर, दिल्ली और चंडीगढ़। इस श्रेणी में लक्षद्वीप अंतिम स्थान पर है, तो इन्हें आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी निष्पादन ग्रेडिंग सूचकांक 2.0 2021-22 राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र। चलिए समझते हैं निष्पादन ग्रेडिंग सूचकांक क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने स्कूल शिक्षा के क्षेत्र में परिवर्तनकारी बदलाव को उत्प्रेरित करने के उद्देश्य से निष्पादन ग्रेडिंग सूचकांक यानी कि परफॉर्मेंस ग्रेडिंग सूचकांक ग्रेडिंग इंडेक्स को डिजाइन किया है। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए यह सूचकांक सर्वप्रथम वर्ष 2019 में, देखिए 2019 में इसे प्रकाशित किया गया था। सर्वप्रथम परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स राज्य और संघ राज्य क्षेत्र के प्रथम संस्करण के जारी होने के बाद से अब तक इसमें शामिल कई इंडिकेटर्स समाप्त और निरर्थक हो चुके हैं। अतः वर्ष 2021-22 के लिए परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स राज्य और संघ राज्य क्षेत्र की संरचना को संशोधित किया गया है और इसका पुनर्नामकरण परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 के रूप में किया गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 के तहत राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को रैंकिंग के बजाय ग्रेडिंग प्रदान की गई है। 2.0 के तहत राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को 10 ग्रेडों में विभक्त किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उच्चतम ग्रेड, उच्चतम ग्रेड आपकी दक्ष है, तो उच्चतम ग्रेड को दक्ष कहा गया है, जो कुल 1000 अंकों में से 940 से अधिक अंक प्राप्त करने वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को प्रदान की जाएगी।
इसके अलावा न्यूनतम ग्रेड आकांक्षी तीन है, जो 460 तक अंक प्राप्त करने वाले राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को प्रदान की जाएगी। परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 में किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को उच्चतम ग्रेड यानी कि दक्ष प्राप्त नहीं हो सकती है। तो इस पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 के तहत कौन से राज्यों को क्या सब प्राप्त हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि दक्ष ग्रेड के तहत दक्ष ग्रेड किसी भी राज्य को प्राप्त नहीं हुई है, ना ही उत्कर्ष किसी को प्राप्त हुई है, ना ही अति उत्तम, ना उत्तम। तो आप देख सकते हैं इनके अंदर कोई भी नहीं आता है। इसके बाद आप देख सकते हैं ये आपका प्रचेष्ट टू में चंडीगढ़ एवं पंजाब आते हैं। देन बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश आपका आकांक्षी टू के अंतर्गत आता है, इसे आप ध्यान रखेंगे। देखिए नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी N I R F, national institutional ranking framework, India ranking 2023। तो यहाँ पर आपको इसे अच्छे से समझना है। देखिए, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क की शुरुआत 29 सितंबर 2015 को की गई थी। एनआईआरएफ देश भर में उच्च शिक्षा संस्थानों को रैंकिंग प्रदान करने के लिए एक कार्य प्रणाली की रूपरेखा तैयार करता है। ध्यातव्य है कि इंडिया रैंकिंग्स का प्रथम संस्करण अप्रैल 2016 में जारी हुआ था। कुछ पॉइंट है जिन्हें आप थोड़ा ध्यान रखेंगे। 5 जून 2023 को केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क के अंतर्गत देश में उच्च शिक्षण संस्थानों की इंडिया रैंकिंग्स 2023 जारी की है। यह इंडिया रैंकिंग्स का आठवां संस्करण है। इसमें निम्न पांच श्रेणियों के अंतर्गत उच्च शिक्षण संस्थानों को रैंकिंग जारी की गई है। तो ये पांच श्रेणी कौन-कौन सी हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे पहले है समग्र। समग्र का मतलब overall, college, universities, research institutions और इनोवेशंस। इस इन पांच श्रेणियों के अंतर्गत इन्हें रैंकिंग प्रदान की जाएंगी। साथ ही कुल आठ विभिन्न विषयों में भी संस्थानों को रैंक प्रदान की गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इंडिया रैंकिंग्स 2023 में पिछले संस्करण की तुलना में निम्न तीन विशिष्ट बदलाव किए गए हैं। तो ये तीन बदलाव कौन से किए गए हैं, इन्हें आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला बदलाव, कृषि एवं संबंधित क्षेत्र नामक एक नए विषय को शामिल किया गया है। तो पहला बदलाव आपने देखा कि इसमें कृषि एवं संबंधित क्षेत्र नामक एक नए विषय को शामिल किया गया। दूसरा, नवाचार श्रेणी में रैंकिंग प्रथम बार जारी की गई है। तो ऐसी कौन सी श्रेणी है जिसमें प्रथम बार रैंकिंग जारी की गई है? तो ये आपकी नवाचार श्रेणी है। तीसरा, वास्तुकला नामक विषय के दायरे में विस्तार किया गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ओवरऑल कैटेगरी में लगातार पांचवें वर्ष भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास, आईआईटी मद्रास को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो आपको याद रखना है ओवरऑल कैटेगरी में नंबर वन पर कौन है? आईआईटी मद्रास, और लगातार पांचवें वर्ष।
यहाँ पर आप इंडिया रैंकिंग्स 2023 के टॉप फाइव इंस्टीट्यूशंस को देख सकते हैं समग्र श्रेणी के अंतर्गत। सबसे पहले नंबर पर आपका आईआईटी मद्रास है, दूसरे नंबर पर भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु है, तीसरे नंबर पर भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली है, फिर नेक्स्ट आपका आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी कानपुर है। इंडिया रैंकिंग्स 2023 में समग्र श्रेणी में शीर्ष 10 में उत्तर प्रदेश के केवल एक संस्थान आईआईटी कानपुर को स्थान प्राप्त हुआ है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उत्तर प्रदेश के कौन से संस्थान को इंडिया रैंकिंग्स 2023 में जगह मिली है। तो यह है आपका आईआईटी कानपुर। केवल एक संस्थान को ही उत्तर प्रदेश के यहाँ पर जगह मिली है, आईआईटी कानपुर को। समग्र श्रेणी में बिहार स्थित आईआईटी पटना को छियासठवीं रैंक प्राप्त हुई है। भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु यानी कर्नाटक को विश्वविद्यालय श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। विश्वविद्यालय श्रेणी में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय समस्तीपुर बिहार को रैंक प्रदान की गई है। रैंक बैंड एक सौ इक्यावन से 200 में स्थान प्राप्त हुआ है। इसके अलावा कॉलेज श्रेणी में शीर्ष संस्थान आपका दिल्ली का मिरांडा हाउस है, तो इन्हें आपको याद रखना है। चलिए अभी देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी नए संसद भवन का उद्घाटन। आप सभी ने इसके बारे में ज़रूर सुना होगा। तो इससे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इन्हें अभी हम डिस्कस करेंगे। तो नए संसद भवन का उद्घाटन, देखिए औपनिवेशिक युग कॉलोनियल एरा के दौरान अग्रणी ब्रिटिश वास्तुविद एडविन लुटियंस एवं हर्बर्ट बेकर ने सेंट्रल विस्टा परिसर की परिकल्पना की थी। इसका उद्घाटन वर्ष 1931 में किया गया था। इसमें राष्ट्रपति भवन, संसद भवन, नॉर्थ एंड साउथ ब्लॉक, अभिलेख कार्यालय के साथ साथ इंडिया गेट स्मारक और राजपथ के दोनों ओर नागरिक उद्यान शामिल थे। भारत की लोकतांत्रिक भावना का प्रतीक संसद भवन सेंट्रल विस्टा के केंद्र में अवस्थित है। देखिए 28 मई 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नए संसद भवन का उद्घाटन किया गया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने पिछहत्तर रुपए का सिक्का और स्मारक डाक टिकट भी जारी किया। प्रधानमंत्री ने नए संसद भवन के उद्घाटन के अवसर पर लोकसभा में लोकसभा कक्ष में स्पीकर की कुर्सी के ठीक बगल में पवित्र सेंगोल भी स्थापित किया है। नए संसद भवन की डिजाइन अहमदाबाद गुजरात स्थित एक architecture firm H C P design planning and management limited ने तैयार की है। इसके अलावा त्रिभुजाकार में बना नया संसद भवन चार मंजिला है। नया संसद भवन लगभग चौसठ हजार पाँच सौ वर्ग मीटर क्षेत्रफल में विस्तृत है। इस भवन के तीन मुख्य प्रवेश द्वार, ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार है। नए संसद भवन में लोकसभा सदस्यों हेतु कुल आठ सौ अट्ठासी सीटों की क्षमता के अतिरिक्त राज्यसभा हॉल में तीन सौ चौरासी सदस्यों के बैठने की क्षमता होगी। नए संसद भवन में लोकसभा का आंतरिक हिस्सा राष्ट्रीय पक्षी मोर पर आधारित है, जबकि राज्यसभा का आंतरिक हिस्सा राष्ट्रीय पुष्प कमल पर आधारित है। इसके साथ ही नए संसद भवन के प्रांगण में राष्ट्रीय वृक्ष बरगद स्थित है। चलिए बात करते हैं संसद भवन में सेनगोल की स्थापना की। तो ये सेनगोल क्या है, आपके माइंड में जरूर आ रहा होगा कि सेनगोल क्या है जो नए संसद भवन में इसकी स्थापना की गई है। तो किस चीज का प्रतीक है ये, चलिए देखते हैं। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर एक पवित्र सेनगोल का निर्माण किया गया। इस सेनगोल को एक तमिल आधीनम धार्मिक मठ द्वारा पंडित जवाहरलाल नेहरू को सौंपा गया, जो अंग्रेजों से भारत को सत्ता के हस्तांतरण का प्रतीक था। तो आप देख सकते हैं यह अंग्रेजों से भारत को सत्ता के हस्तांतरण का प्रतीक था। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में पंडित नेहरू को प्राप्त सेनगोल की लंबाई पाँच फीट थी और उस पर सोने की परत चढ़ाई गई थी। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पंडित नेहरू द्वारा सेनगोल को प्राप्त करने के बाद इसे इलाहाबाद संग्रहालय वर्तमान प्रयागराज में रखा गया था। अट्ठाईस मई दो हज़ार तेईस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नए संसद भवन के उद्घाटन के अवसर पर लोकसभा अध्यक्ष के आसन के समीप ऐतिहासिक स्वर्ण राजदंड सेनगोल की स्थापना की गई। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के उसी सेनगोल को प्रधानमंत्री द्वारा नए संसद भवन में स्थापित किया गया है। सेनगोल के शीर्ष पर भगवान शिव के पवित्र बैल नंदी को नक्काशी के माध्यम से चित्रित किया गया है। तमिलनाडु में चोल राजाओं के शासनकाल के दौरान महायाजकों के माध्यम से सेनगोल को एक राजा से दूसरे राजा को सौंप दिया जाता था। सेनगोल की स्वीकृति उत्तरदायित्व के साथ शासन के अधिकार को प्रदर्शित करती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने नए संसद भवन के उद्घाटन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस किया है। अभी नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी उड़ान 5.1। तो उड़ान 5.1 न्यूज़ क्या है, इसे हम अच्छे से समझेंगे। देखिए, वर्ष 2016 में केंद्र सरकार द्वारा पहली बार देश की राष्ट्रीय नागर विमानन नीति, नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी की घोषणा की गई थी। राष्ट्रीय नागर विमानन नीति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटक उड़ान योजना है। उड़ान का पूर्ण रूप है, तो उड़ान का पूर्ण फुल फॉर्म क्या होती है? उड़ान का फुल फॉर्म होती है उड़े देश का आम नागरिक। अक्टूबर 2016 में उड़ान योजना का शुभारंभ हुआ था। अप्रैल 2017 में उड़ान योजना के अंतर्गत पहली उड़ान शिमला से दिल्ली के बीच प्रारंभ की गई थी। उड़ान योजना के अंतर्गत अब तक चार चरणों को मंजूरी प्रदान की गई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं चार चरणों को मंजूरी प्रदान कर दी गई थी। उड़ान 1.0, उड़ान 2.0, उड़ान 3.0 और उड़ान 4.0। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उड़ान योजना के चार चरणों की सफलता के बाद नागर विमानन मंत्रालय ने 21 अप्रैल 2023 को उड़ान 5.0 की शुरुआत की।
इस चरण का उद्देश्य देश के दूरदराज और क्षेत्रीय इलाकों की कनेक्टिविटी को बढ़ाना एवं अंतिम स्थल तक हवाई संपर्क का लक्ष्य हासिल करना है। 24 मई 2023 को नागर विमानन मंत्रालय द्वारा हेलीकॉप्टर मार्गों के लिए विशेष रूप से तैयार उड़ान 5.1 योजना की शुरुआत की गई है। उड़ान 5.1 योजना का उद्देश्य देश के सुदूरवर्ती क्षेत्रों में हेलीकॉप्टर के माध्यम से कनेक्टिविटी को बेहतर करना है। तो ये थी आपकी उड़ान 5.1 योजना, इसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आपका कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2023। दोस्तों आपको पता है कि 2023 के अंदर काफ़ी सारे चुनाव हुए हैं जिनके बारे में आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपका पूरा एक साल के अंदर जो भी चुनाव हुआ है, जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो आपका यहाँ पर कवर हो जाएगा। आपको वीडियो को पूरा देखना है। आज की वीडियो में आपका National Current Affairs पूरे एक साल का काफ़ी अच्छे से कवर होने वाला है। इसके बाद जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी उससे आपको अपडेट कर दिया जाएगा। पहले आपको इसे अच्छे से कवर करना है। तो अभी हम कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2023 की बात करेंगे। देखिए, कर्नाटक की पंद्रहवीं विधानसभा के कार्यकाल की समाप्ति की तिथि 24 मई 2023 निर्धारित थी। अतः भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी अधिसूचना के तहत राज्य में नई विधानसभा के गठन के लिए एक चरण में चुनाव करवाने की घोषणा की गई। राज्य में मतदान 10 मई 2023 को संपन्न हुआ, जबकि मतगणना 13 मई 2023 को संपन्न हुई। संसदीय एवं विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन आदेश 2008 के अनुसार कर्नाटक विधानसभा में कुल 224 सीटें हैं। सबसे पहले आपको याद रखना है कि कर्नाटक विधानसभा में टोटल कितनी सीट है, तो टोटल 224 सीट है। इनमें से 36 सीटें अनुसूचित जातियों यानी कि एससी के लिए तथा 15 सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित हैं। कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2023 में कुल तिहत्तर पॉइंट उन्नीस प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया। यह कर्नाटक विधानसभा चुनाव के अब तक के इतिहास में दर्ज किया गया सर्वाधिक मतदान था। देखिए कुछ पॉइंट हैं। तेरह मई 2023 को कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2023 के परिणाम घोषित किए गए। परिणामों के अनुसार सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी को पराजित कर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने राज्य में बहुमत हासिल किया। तो कर्नाटक में कौन जीता? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। यहाँ पर सत्तारूढ़ कौन सी पार्टी थी? भारतीय जनता पार्टी। तो इसे पराजित कर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने राज्य में बहुमत हासिल किया। उल्लेखनीय है कि वर्ष उन्नीस सौ पिचासी के बाद से कर्नाटक की जनता ने चुनावों में कभी भी सत्तारूढ़ दल के पक्ष में मतदान नहीं किया है, ऐसा कर्नाटक के बारे में कहा जाता है। वर्ष 2023 के चुनावों में भी यही प्रवृत्ति जारी रही। 20 मई 2023 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सिद्धारमैया ने कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस समिति के अध्यक्ष डी के शिवकुमार उप मुख्यमंत्री बने। तो यहाँ पर आप इसे एक नज़र में देख सकते हैं कर्नाटक विधानसभा के चुनाव परिणाम। कुल 224 सीटें हैं यहाँ पर।
पार्टी आप देख सकते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 135 सीटें प्राप्त हुई, जबकि भारतीय जनता पार्टी को छियासठ सीटें यहाँ पर मिली। तो यहाँ पर आप इन्हें देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था आपका कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2023, तो आपको इसे ध्यान रखना है। अभी नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी ऑपरेशन समुद्रगुप्त 2022-23। तो ऑपरेशन समुद्रगुप्त ये क्या है, इसे आपको अभी काफ़ी अच्छे से देखना है। देखिए, वर्ष 2022 में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो द्वारा ऑपरेशन समुद्रगुप्त की शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य हिंद महासागर क्षेत्र में नशीले पदार्थों की तस्करी को रोकना था। तो सबसे पहले आप ध्यान रखिए कि ऑपरेशन समुद्रगुप्त की शुरुआत कब और किसके द्वारा और किस उद्देश्य के साथ की गई है। तीन पॉइंट्स यहाँ पर हमने देखे। देखिए, तो वर्ष 2022 में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी के द्वारा ऑपरेशन समुद्रगुप्त की शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था हिंद महासागर क्षेत्र में नशीले पदार्थों की तस्करी को रोकना। इस ऑपरेशन में भारतीय नौसेना और एनसीबी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो साथ मिलकर काम कर रहे हैं। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि ऑपरेशन समुद्रगुप्त क्या है। चलिए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देखते हैं। तेरह मई 2023 को भारत के नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने एक अभियान के तहत लगभग 2500 किलोग्राम मैथ मेटाफाइन जब्त किया। यह देश में किसी भी ड्रग निरोधक एजेंसी द्वारा वित्तीय मूल्य के मामले में नशीले पदार्थों की सबसे बड़ी जब्ती है। ध्यातव्य है कि एनसीबी ने यह जब्ती ऑपरेशन समुद्रगुप्त के तहत की है। मेथफेटामाइन एक शक्तिशाली अत्यधिक व्यसनकारी उत्तेजक है जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। मेथाफेटामाइन मस्तिष्क में एक प्राकृतिक रसायन डोपामाइन की मात्रा को बढ़ा देता है। ज्ञातव्य है कि डोपामाइन शारीरिक गतिविधि, अभिप्रेरण यानी कि मोटिवेशन इत्यादि के लिए उत्तरदायी होता है। यहाँ पर आपको एक टर्मिनोलॉजी दी गई है, स्वर्ण अर्धचंद्र एवं स्वर्ण त्रिभुज। तो ये क्या है, इन्हें आपको देखना है। देखिए, भारत विश्व के दो सबसे बड़े अफीम उत्पादक क्षेत्रों के मध्य स्थित है। ये दो क्षेत्र हैं, पूर्व में स्वर्ण त्रिभुज एवं पश्चिम में स्वर्ण अर्धचंद्र। स्वर्ण त्रिभुज के अंतर्गत थाईलैंड, म्यांमार एवं लाओस आते हैं। तो स्वर्ण त्रिभुज के अंतर्गत कौन कौन से देश आते हैं? तो स्वर्ण त्रिभुज के अंतर्गत आपके थाईलैंड, म्यांमार एवं लाओस आते हैं, जबकि स्वर्ण अर्धचंद्र के अंतर्गत पाकिस्तान, अफगानिस्तान एवं ईरान आते हैं। इन्हें आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी पहला भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र। तो पहला भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र यह कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है और क्या है, चलिए इसे देखते हैं। हाल ही में भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र की स्थापना चंडीगढ़ प्रशासन और आईएएफ की एक संयुक्त परियोजना के माध्यम से हुई है। इस संबंध में वर्ष 2022 में ही चंडीगढ़ प्रशासन और आईएएफ के बीच एक एमओयू समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित हुआ था। देखिए, 8 मई 2023 को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत के पहले भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र का उद्घाटन किया। इस केंद्र की स्थापना चंडीगढ़ में की गई है। तो अभी आपको पता चल गया कि इसकी स्थापना कहाँ पर हुई है, चंडीगढ़ में। इसकी स्थापना का उद्देश्य भारतीय वायुसेना के गौरवशाली इतिहास को लोगों तक पहुंचाना है। तो उद्देश्य भी यहाँ पर आपको पता चल गया। यह भारतीय युवाओं को इंडियन एयरफोर्स से जुड़ने के लिए भी प्रेरित करेगा। इस केंद्र की देखरेख और प्रबंधन का दायित्व चंडीगढ़ प्रशासन का होगा। वहीं हथियार और अन्य उपकरणों की व्यवस्था की जिम्मेदारी इंडियन एयरफोर्स की होगी। इस विरासत केंद्र के माध्यम से इंडियन एयरफोर्स की लड़ाकू क्षमताओं के अलावा मानवीय सहायता और आपदा राहत के लिए निभाई गई महत्वपूर्ण भूमिका को प्रदर्शित किया जा रहा है। तो ये था आपका भारत का पहला भारतीय वायु सेना विरासत केंद्र। कहाँ पर स्थापित हो रहा है? चंडीगढ़ में। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी मणिपुर हिंसा। देखिए, मणिपुर हिंसा बहुत ज़्यादा इस साल पूरा चर्चा में रही है। मणिपुर हिंसा क्या है, इसके पीछे की कहानी क्या है, क्यों इतनी हिंसा हमें मणिपुर में देखने को मिली है, इसे हम यहाँ पर काफ़ी अच्छे से अभी डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट्स को मणिपुर हिंसा के बारे में काफ़ी अच्छे से याद रखना है, नोट कर कर याद रखना है। देखिए, सबसे पहले तो आपको देखना है कि मणिपुर किन राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। तो मणिपुर तीन राज्यों जैसे नागालैंड, असम और मिजोरम के साथ सीमा साझा करता है। इसके अतिरिक्त यह म्यांमार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। तो आपने देखा कि मणिपुर तीन राज्यों नागालैंड, असम और मिजोरम के साथ सीमा साझा करता है और यह अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके साथ साझा करता है? म्यांमार के साथ। मणिपुर में 16 जिले हैं, परंतु आमतौर पर राज्य को घाटी और पहाड़ी जिलों में विभाजित निकाय के रूप में देखा जाता है। पहाड़ी जिलों की संख्या पाँच है और ये राज्य नब्बे प्रतिशत क्षेत्र को कवर करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि पहाड़ी जिलों की संख्या कितनी है, सिर्फ पाँच है और ये राज्य नब्बे प्रतिशत क्षेत्र को कवर करते हैं, जबकि घाटी जिले राज्य के मात्र दस प्रतिशत क्षेत्र में ही विस्तृत हैं। मणिपुर में निवास करने वाले प्रमुख जातीय समूहों में, एथनिक ग्रुप्स में मैतेई, नागा और कुकी चिन शामिल हैं। देखिए, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन एथनिक ग्रुप्स को आपको याद रखना है, मैतेई और नागा ग्रुप्स। मैतेई समुदाय मुख्यतः घाटी जिलों में रहता है, जबकि नगा और कुकी चिन जनजातियां पहाड़ी जिलों में निवास करती हैं। इन्हें आपको ध्यान रखना है। देखिए, मार्च 2023 में, अब इसकी कहानी समझिए कि वहाँ पर इतनी ज़्यादा हिंसा कैसे शुरू हुई। तो इसकी कहानी आपकी मार्च 2023 से शुरू होती है। मार्च 2023 में मणिपुर उच्च न्यायालय द्वारा गैर जनजातीय मैतेई समुदाय को अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी का दर्जा प्रदान करने हेतु विचार करने का राज्य सरकार को निर्देश दिया गया। दोस्तों, यहाँ पर जो ये मैतेई समुदाय है ये काफ़ी सालों से एसटी का दर्जा प्राप्त करने की बात कर रहा था। तो इसी कारण से मणिपुर उच्च न्यायालय ने इस पर विचार करने के लिए राज्य सरकार को निर्देश दिया। उल्लेखनीय है कि वर्तमान में मैतेई समुदाय को अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी या फिर एससी की श्रेणी में रखा जाता है। और ये लोग किसकी डिमांड कर रहे हैं? ये लोग एसटी की डिमांड कर रहे हैं। यह समूह अनुसूचित जनजाति मांग समिति के माध्यम से दशकों से एसटी का दर्जा दिए जाने की मांग कर रहा है। तो आप देख सकते हैं कि यह समूह एसटी का दर्जा दिए जाने की मांग कर रहा है दशकों से। उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट के इस निर्देश के विरुद्ध अखिल जनजातीय छात्र संघ मणिपुर द्वारा जनजातीय एकजुटता रैली का आयोजन किया गया। देखिए, शुरू कहाँ से हो रहा है? जैसे ही हाई कोर्ट ने राज्य सरकार को यह निर्देश निर्देश दिया, तभी अखिल जनजातीय छात्र संघ मणिपुर ने इस आदेश के विरुद्ध जनजातीय एकजुटता रैली का आयोजन किया, जिसके परिणाम स्वरूप मणिपुर में हिंसा भड़क उठी। गौरतलब है कि वर्ष उन्नीस सौ उनचास में भारत संघ में मणिपुर के विलय से पहले मैतेई को जनजाति के रूप में मान्यता प्राप्त थी। तो आप देख सकते हैं, जब तक मणिपुर का विलय भारत में नहीं हुआ था तब मैतेई को जनजाति की मान्यता ही प्रदान थी। परंतु संविधान आदेश 1950 का मसौदा तैयार होने के बाद उनका यह दर्जा छिन गया, इसीलिए ये आपका हिंसा का विषय है। मणिपुर हिंसा की जांच हेतु एक आयोग का गठन किया गया। आप देख सकते हैं कि 4 जून 2023 को केंद्र सरकार द्वारा इस आयोग का गठन किया गया। गुवाहाटी उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे अजय लांबा। अजय लांबा इस आयोग की अध्यक्षता करेंगे, यानी कि इस आयोग के अध्यक्ष बने। आयोग के दो अन्य सदस्यों में शामिल हैं पूर्व आईएएस अधिकारी हैं हिमांशु शेखर और पूर्व आईपीएस अधिकारी हैं आलोक प्रभाकर। तो आप इस समिति को याद रखेंगे। देखिए, मैतेई को एसटी का दर्जा के विरोध में लोगों का तर्क है कि मैतेई शैक्षिक, सामाजिक और आर्थिक रूप से अग्रणी है। देखिए, आपके दिमाग में ये क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा कि मैतेई को एसटी का दर्जा देने के विरुद्ध इतनी हिंसा क्यों हो रही है, इतना विरोध क्यों किया जा रहा है। तो इसके पीछे लोगों का तर्क है कि जो मैतेई समुदाय है वो एजुकेशनली, सोशली, फाइनेंशियली काफ़ी रूप से सशक्त है, यानी कि शक्तिशाली है, अग्रणी है। अतः उन्हें एसटी का दर्जा दिए जाने पर वर्तमान में जो एसटी का दर्जा प्राप्त समुदाय है, समुदाय को आरक्षण और अन्य लाभ प्राप्त करने में संघर्ष करना पड़ेगा। यानी कि फिर एसटी लोग ज़्यादा हो जाएंगे मणिपुर में। जो वर्तमान में एसटी हैं उन्हें जो लाभ मिल रहा है, जो आरक्षण मिल रहा है, उसे उन्हें प्राप्त करने के लिए और ज़्यादा संघर्ष करना पड़ेगा। साथ ही एसटी का दर्जा प्राप्त होने पर मैतेई समुदाय पहाड़ी जिलों में भी भूमि क्रय कर सकेगा। ये भी एक बहुत Most Important पॉइंट है, इसे आपको ध्यान रखना है कि अभी मैतेई समुदाय पहाड़ी जिलों में भूमि नहीं खरीद सकता है। जब इन्हें एसटी का दर्जा दे दिया जाएगा तो ये वहाँ पर भूमि को खरीद पाएंगे, वहाँ पर बस पाएंगे। तो ये भी एक विरोध का कारण है। इससे वर्तमान जनजातीय समूह अपने क्षेत्र की भूमि से वंचित हो जाएंगे, ऐसा कहना है नौ जो आपके एसटी ग्रुप्स हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स, मणिपुर में शांति समिति का गठन किया गया 10 जून 2023 को केंद्र सरकार द्वारा गठित। मणिपुर की राज्यपाल अनसुईया उइके इस समिति की अध्यक्षता करेंगी। किसका? शांति समिति का। समिति के अन्य सदस्यों में मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह, राज्य सरकार के कुछ मंत्री, सांसद, विधायक और विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता, पूर्व सिविल सेवक, शिक्षाविद और विभिन्न जातीय समूहों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। समिति का अधिकार क्षेत्र राज्य के विभिन्न जातीय समूहों के बीच शांति प्रक्रिया को सुगम बनाना है, जिसमें शांतिपूर्ण वार्ता और परस्पर विरोधों पक्षों समूहों के बीच बातचीत शामिल है। तो ये थी आपकी मणिपुर हिंसा, जिसको हमने यहाँ पर काफ़ी डिटेल में काफ़ी अच्छे से समझा है। अभी नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी राष्ट्रीय विनिर्माण नवोन्मेष सर्वेक्षण 2021-22, यानी कि नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन सर्वे 2021-22। देखिए, राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण 2021-22 विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, भारत सरकार और संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन द्वारा संचालित एक संयुक्त अध्ययन है। इसका उद्देश्य भारत में निर्माण फर्मों, मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स के नवाचार प्रदर्शन का मूल्यांकन करना है। अतः सर्वेक्षण वर्ष 2011 में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा संचालित प्रथम राष्ट्रीय नवाचार सर्वेक्षण नेशनल इनोवेशन सर्वे के अनुसार किया जाएगा। कुछ पॉइंट है यहाँ पर, चलिए इन्हें देखते हैं। 27 अप्रैल 2023 को राष्ट्रीय विनिर्माण नवोन्मेष सर्वेक्षण 2021-22 जारी किया गया। दो लेवल पर, फर्म लेवल सर्वे और sectorial system of innovation. Firm स्तरीय सर्वेक्षण से प्राप्त प्रतिक्रिया को एक सूचकांक में परिवर्तित किया गया है, जिसे भारत विनिर्माण नवोन्मेष सूचकांक 2022 नाम दिया गया है। इस सूचकांक में 28 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश शामिल हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बड़े राज्यों में कर्नाटक, तेलंगाना तथा तमिलनाडु क्रमशः प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय स्थान पर हैं, जबकि बिहार इस श्रेणी में अंतिम स्थान पर है। तो बड़े राज्यों की रैंकिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? आठवां स्थान है। आपके लिए यही सब काम का था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। नेक्स्ट है आपका भारत में जल निकायों की प्रथम गणना। तो प्रथम गणना की गई है भारत में जल निकायों की। देखिए, वर्तमान में भारत में विश्व की लगभग 18% जनसंख्या निवास करती है। हालाँकि वैश्विक जल संसाधनों का मात्र 4% ही भारत में विद्यमान है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा संपूर्ण देश में पहली बार जल निकायों की गणना संचालित की गई है। यह गणना भारत के जल संसाधनों की एक व्यापक सूची, कॉम्प्रिहेंसिव इन्वेंट्री प्रदान करती है, जिसमें प्राकृतिक और मानव निर्मित जल निकायों जैसे तालाब, टैंक, झील आदि के साथ साथ जल निकायों पर अतिक्रमण से जुड़े आंकड़े भी शामिल हैं। कुछ पॉइंट यहाँ पर दिए गए हैं। देखिए, अप्रैल 2023 में भारत में जल निकायों की पहली गणना से संबंधित रिपोर्ट जारी की गई। यह रिपोर्ट केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी की गई है। जल निकायों की गणना का उद्देश्य सभी जल निकायों हेतु एक राष्ट्रीय डेटाबेस का विकास करना है। गणना के फलस्वरूप अखिल भारतीय और राज्यवार रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है। देश में कुल आप देख सकते हैं इतने जल निकाय हैं। ग्रामीण क्षेत्रों और शहरी क्षेत्रों का प्रतिशत भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। जल निकायों की संख्या के मामले में टॉप फाइव स्टेट हैं आपके पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, असम। जल निकायों की संख्या में टॉप फाइव स्टेट यहाँ पर आप देख सकते हैं, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, केरल, उत्तर प्रदेश और आपका त्रिपुरा। कुल जल निकायों में 78 प्रतिशत मानव निर्मित और 22 प्रतिशत प्राकृतिक जल निकाय हैं। उत्तर प्रदेश में जल निकायों की कुल संख्या आप यहाँ पर देख सकते हैं इतना दर्ज किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप देख सकते हैं कि केरल जल बजट तैयार करने वाला पहला राज्य बन गया है। आपके लिए इतना ही काम का है कि जल बजट तैयार करने वाला पहला राज्य कौन बना है, तो ये आपका केरल है। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय चिकित्सा उपकरण नीति 2023। तो आप देख सकते हैं कि चिकित्सा उपकरणों का व्यापक वर्गीकरण निम्नलिखित रूप में किया जा सकता है। आपके इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण होते हैं, इम्प्लांट्स उपकरण होते हैं, कंज्यूमेबल्स, डिस्पोजेबल, तो ये काफ़ी सारे आपके इलेक्ट्रिक उपकरण उपकरण होते हैं। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारत सरकार के सहयोग से हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु एवं उत्तर प्रदेश में चार चिकित्सा उपकरण पार्क स्थापित किए जाएंगे। ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कौन-कौन से राज्यों में? हिमाचल प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, तमिलनाडु में और उत्तर प्रदेश में चार चिकित्सा पार्क स्थापित किए जाएंगे। अप्रैल 2023 में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय चिकित्सा उपकरण नीति 2023 को मंजूरी प्रदान की। इस नीति के तहत चिकित्सा उपकरणों के वैश्विक बाजार में अगले 25 वर्षों में 10 से 12 प्रतिशत की हिस्सेदारी प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। वर्ष 2030 तक चिकित्सा उपकरण क्षेत्र में वर्तमान के 11 बिलियन अमेरिकी डॉलर से 50 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक की वृद्धि का लक्ष्य भी निर्धारित किया गया है। यह नीति चिकित्सा उपकरण क्षेत्र के लिए एक समर्पित निर्यात संवर्धन परिषद के निर्माण की परिकल्पना करती है। तो ये थी आपकी चिकित्सा उपकरण नीति। नेक्स्ट है भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम। तो भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम कहाँ पर? देखिए, विश्व भर में पुस्तक ग्रामों का पठन पाठन, लेखन, पुस्तकों के प्रति प्रेम को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया जाता है। उल्लेखनीय है कि पुस्तक ग्राम एक शांतिपूर्ण और प्रेरणादायक वातावरण का सृजन करते हैं जो क्रिएटिविटी को बढ़ावा देता है। अप्रैल 2023 में, अप्रैल 2023 में शीघ्र ही जम्मू एवं कश्मीर के बांदीपोरा जिले का अरगम गांव भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम बन जाएगा। आप देख सकते हैं तो भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम कौन बनने वाला है? यह आपका जम्मू एवं कश्मीर का बांदीपोरा जिला है, जो भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम बनने वाला है। यह कार्य गैर सरकारी संगठन सरहद द्वारा जम्मू एवं कश्मीर सरकार के सहयोग से किया जाएगा। इसके अलावा आपको याद रखना है कि हे ऑन वे विश्व का पहला पुस्तक नगर है। तो ये क्या है? World's first book town Hay on Wey. यह वेल्स यूनाइटेड किंगडम में स्थित है। इसके अलावा मई 2017 में भिलार गांव, जो महाराष्ट्र के सतारा जिले में स्थित है, को देश के पहले पुस्तक ग्राम के रूप में मान्यता दी गई थी। तो देश का पहला पुस्तक ग्राम कौन है? यह है आपका भिलार गांव है, जो कि महाराष्ट्र राज्य में स्थित है और मई 2017 में इसे देश के पहले पुस्तक ग्राम के रूप में मान्यता दी गई थी। अप्रैल 2022 में झारखंड का जामताड़ा जिला हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला बना था, जबकि दिसंबर 2022 में केरल के धर्मदम को भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र घोषित किया गया था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसे आपको अच्छे से याद रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है आपका अरावली ग्रीन परियोजना। तो अरावली ग्रीन परियोजना क्या है, चलिए इसे समझते हैं। अरावली पर्वत श्रृंखला चार राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान एवं गुजरात में विस्तृत है। यह भारत की ही नहीं बल्कि विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है। गौरतलब है कि वर्तमान में यह पर्वत श्रृंखला अपक्षय एवं अपरदन के कारण अवशिष्ट पर्वत के रूप में विद्यमान है। उल्लेखनीय है कि हाल ही में अरावली पर्वत श्रृंखला को अपक्षय, अपरदन, मरुस्थलीकरण एवं भूमि क्षरण से बचाने के लिए अरावली ग्रीन वॉल परियोजना की शुरुआत की गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, हाल ही में भूपेंद्र यादव पर्यावरण मंत्री ने अरावली ग्रीन वॉल परियोजना का शुभारंभ किया। उल्लेखनीय है कि अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 21 मार्च के अवसर पर हरियाणा के टिकली गांव से इस परियोजना का शुभारंभ किया गया। अरावली ग्रीन वॉल परियोजना का मुख्य उद्देश्य अरावली पर्वत श्रृंखला के आसपास के पाँच किलोमीटर के बफर क्षेत्र को हरित बनाना है। यह वानिकी के माध्यम से अरावली पर्वत श्रृंखला के आसपास भूमि क्षरण और मरुस्थलीकरण का मुकाबला करने के लिए एक राष्ट्रीय कार्य योजना है। इस परियोजना में हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और दिल्ली शामिल हैं, जहां लगभग 60 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में इस पर्वत श्रृंखला का विस्तार है। इस परियोजना के तहत वन रोपण, पुनः वनीकरण, जल स्रोतों की बहाली के माध्यम से न सिर्फ अरावली के हरित क्षेत्र और जैव विविधता में बढ़ोतरी होगी, बल्कि इस क्षेत्र की मिट्टी की उर्वरता, जल उपलब्धता और जलवायु में भी सुधार होगा। तो फ्रेंड्स, ये थी आपकी अरावली वॉल परियोजना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2022 से 27। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि खाद्य प्रसंस्करण कृषि और उद्योग के बीच की एक कड़ी है। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग भारत के खाद्य बाजार का 32 प्रतिशत, विनिर्माण यानी कि जीडीपी का 14 प्रतिशत और निर्यात का का 12 प्रतिशत और कुल औद्योगिक निवेश का 6 प्रतिशत है। वर्तमान में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में उत्तर प्रदेश की हिस्सेदारी 6 प्रतिशत है। इसे 20 प्रतिशत तक ले जाने का लक्ष्य रखा गया है। उल्लेखनीय है कि उत्तर प्रदेश में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग तृतीयक स्तर का है। कुछ पॉइंट यहाँ पर दिए गए हैं, देखिए। हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता वाले उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल ने उत्तर प्रदेश खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2022 से 27 को मंजूरी प्रदान की है। यह नीति अगले पाँच वर्ष तक अथवा नई नीति के क्रियान्वयन तक प्रभावी रहेगी। नीति के कार्यान्वयन के लिए उद्यान एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग नोडल विभाग तथा उद्यान एवं खाद्य प्रसंस्करण निदेशालय नोडल एजेंसी होगी। नेक्स्ट है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आपको यहाँ से कुछ पॉइंट्स को समझना है। देखिए, चुनाव चिन्ह आरक्षण व आवंटन आदेश 1968 के तहत राष्ट्रीय दलों के रूप में मान्यता प्राप्त करने हेतु निर्धारित मानदंड इस प्रकार हैं। सबसे पहले आपको समझना है कि कोई भी पार्टी को राष्ट्रीय दल का दर्जा कब मिलता है। तो देखिए, उसके कुछ मानदंड हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहला मानदंड है, लोकसभा या विधानसभा के किसी आम चुनाव में उस राजनीतिक दल को न्यूनतम किन्हीं चार राज्यों में से प्रत्येक राज्य में कुल वैध मतों के न्यूनतम छह प्रतिशत मत प्राप्त हुए हों और उसने लोकसभा की न्यूनतम चार सीटें जीती हों। अगर कोई भी पार्टी को ऐसा होता है, इतना मत वो प्राप्त कर पाती है, इतनी सीटें जीत पाती है, तो उसे नेशनल पार्टी का स्टेटस दिया जाएगा। दूसरा मानदंड है, लोकसभा के पिछले आम चुनावों में उस दल ने कुल सीटों की न्यूनतम दो प्रतिशत सीटों पर विजय प्राप्त की हो और उस सदन में न्यूनतम तीन राज्यों से दल के प्रत्याशी निर्वाचित हुए हों। तीसरा मानदंड है, उस राजनीतिक दल को चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल यानी कि स्टेट पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त हो। उपयुक्त शर्तों में से किसी एक शर्त को भी पूरा करने पर एक राजनीतिक दल राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के योग्य होगा। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। चलिए बात करते हैं अभी आम आदमी पार्टी की। देखिए, 10 अप्रैल 2023 को भारत निर्वाचन आयोग ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व वाली आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय दल नेशनल पार्टी का दर्जा प्रदान कर दिया, जबकि अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई तथा राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी से राष्ट्रीय दल का दर्जा वापस ले लिया गया है। इस प्रकार वर्तमान में देश में राष्ट्रीय दलों की कुल संख्या छह हो गई है।
हाल ही में आम आदमी पार्टी ने गुजरात में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने हेतु निर्धारित मानदंडों को पूरा कर लिया है। उल्लेखनीय है कि आम आदमी पार्टी को पंजाब, गोवा और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में पहले से ही राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त थी और अभी कहाँ पर मिल गई है? गुजरात में। इस प्रकार आम आदमी पार्टी को कुल चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल का दर्जा प्राप्त हो गया है। इसीलिए चुनाव चिन्ह आरक्षण व आवंटन आदेश 1968 के तहत राज्य के अंतर्गत राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली शामिल है। उल्लेखनीय है कि आम आदमी पार्टी का चुनाव चिन्ह झाड़ू है। राष्ट्रीय दलों की वर्तमान संख्या इस निम्न प्रकार है। तो आप इनके नाम देख सकते हैं। अभी वर्तमान में आपकी छह नेशनल पार्टी हैं। सबसे पहले आप देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, बीएसपी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, मार्क्सवादी, सीपीआईएम, नेशनल पीपुल्स पार्टी और आम आदमी पार्टी। तो ये आपकी नेशनल पार्टी हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम क्या है, चलिए इसे समझते हैं। देखिए, केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा अपने बजट भाषण 2022-23 के दौरान वाइब्रेंट विलेज कार्यक्रम की घोषणा की गई थी। इस कार्यक्रम के तहत छिटपुट जनसंख्या, सीमित कनेक्टिविटी एवं अवसंरचना वाले उत्तरी सीमा के सीमावर्ती गांवों को कवर करने की परिकल्पना की गई है, जो अक्सर विकास के लाभों से वंचित रह जाते हैं। देखिए, 10 अप्रैल 2023 को गृह मंत्री अमित शाह ने वाइब्रेंट विलेज कार्यक्रम को लॉन्च किया। इस कार्यक्रम को अरुणाचल प्रदेश के अंजाव जिले के एक सीमावर्ती गांव किबिथू से लॉन्च किया गया। उल्लेखनीय है कि 15 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को मंजूरी प्रदान की थी। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है जिसकी मंजूरी वित्त वर्ष 2022-23 से 2025-26 के लिए प्रदान की गई है। इस अवधि के लिए इसका वित्तीय आवंटन 4800 करोड़ रुपए है। इस योजना के तहत चार राज्यों हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड तथा संघ शासित प्रदेश लद्दाख के उत्तरी उत्तरी सीमा से सटे 19 जिलों के 46 ब्लॉकों में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ गांवों को समग्र विकास के लिए शामिल किया गया है। पहले चरण में प्राथमिकता के आधार पर छह सौ बासठ गांवों की पहचान की गई है, जिसमें से 455 गांव अरुणाचल प्रदेश में स्थित हैं। यह कार्यक्रम चिन्हित सीमावर्ती गांवों के लोगों के जीवन स्तर में सुधार करने में मदद करेगा, साथ ही उन्हें अपने मूल स्थान पर रहने के लिए प्रोत्साहित भी करेगा। इससे इन गांवों से लोगों के पलायन को रोकने में मदद मिलेगी और सीमा की सुरक्षा बढ़ाने में भी सहायता प्राप्त होगी। वाइब्रेंट विलेज एक्शन प्लान ग्राम पंचायतों की सहायता से जिला प्रशासन द्वारा निर्मित किया जाएगा। तो ये था आपका वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, जिसे हमने काफी अच्छे से समझा है।
अभी नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी मेघालय, नागालैंड और त्रिपुरा विधानसभा निर्वाचन 2023। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हमने काफ़ी सारे करंट अफेयर्स को कवर कर लिया है, काफ़ी सारा आपका ऑलमोस्ट कवर हो चुका है, लेकिन हमें National Current Affairs पर आपका पार्ट टू बनाना पड़ेगा। इस वीडियो को हम और ज़्यादा बड़ा नहीं कर सकते हैं क्योंकि आप लोग भी थक गए होंगे, तो इसका पार्ट टू जल्द ही अपलोड किया जाएगा, आपको उसे ज़रूर देखना है। देन पार्ट टू में आपका National Current Affairs पूरा हो जाएगा। तो दो वीडियो में National Current Affairs आपका पूरे एक साल का कवर हो जाता है। ये कोई आ, वो नहीं है, बहुत बड़ी बात नहीं है, आपको दो वीडियो देख लेना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। तो आपको दो वीडियो आप आराम से देख सकते हैं। दो वीडियो के अंदर आपका एक साल का National Current Affairs काफ़ी अच्छे से कवर हो जा हो जाएगा। देन हम इंटरनेशनल करंट अफेयर पर एक वीडियो बनाएंगे जिसे आपको ज़रूर देखना है। तो फ्रेंड्स ये सीरीज़ आपको कैसी लगी? आई होप कि आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही होगी। आप इसे कंटिन्यू फॉलो करेंगे, हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। तो आप जितना भी हमें जितना ज़्यादा सपोर्ट करेंगे उतनी जल्दी ये वीडियोज़ आपकी अपलोड कर दी जाएंगी। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.